दोस्तों, आज के इस video में हम सीखेंगे T800 Ultra smart watch में आप अपना खुद का फोटो को किस तरह लगा सकते हो। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं wallpaper में मेरा फोटो यहाँ पर लगा हुआ है। तो अगर आप भी अपना फोटो को T800 Ultra smart watch के होम स्क्रीन पर लगाना चाहते हो तो आज का ये video को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। आज मैं आपको एक आसान और जेन्युइन तरीका बताऊँगा जिससे आप T800 Ultra smart watch पर अपना खुद का फोटो को कस्टमाइज कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप अपना फ़ोन को ले लें। फ़ोन को लेने के बाद सबसे पहले आपको एप्लीकेशन चाहिए होगा। एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। हाई वॉच प्रो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन से वॉच को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो वॉच को किस तरह कनेक्ट करना है मैं यहाँ पर आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहले आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, एग्री करेंगे, उसके बाद आपको जो भी परमिशन आती है परमिशन को आपको देना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं मेरा जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको सेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको इसको वॉच के साथ कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको ऊपर में जो एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे, जो भी परमिशन आए आपको परमिशन को देना है। उसके बाद आपका जो वॉच है वो यहाँ पर सर्चिंग लेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो स्कैनिंग है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। मेरा वॉच यहाँ पर सर्चिंग में आ जाएगा। यहाँ पर आपको सर्च पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर T800 Ultra option आ चुका है। सिंपली हम इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका वॉच के साथ आपका जो फ़ोन है वो कनेक्ट होना स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं ये जो चार ऑप्शन है यहाँ पर आपको कंप्लीट होगा। तो तब तक हम यहाँ पर वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं मेरा जो वॉच है मेरे फ़ोन के साथ कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर हमें T800 Ultra जो कनेक्ट हो चुका है। अब हम इस पे अपना फ़ोटो को सेट करेंगे। फ़ोटो को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा डायल सेटिंग का। यहाँ पर आप ये जो ऑप्शन देख पा रहे होंगे डायल सेटिंग, इसके लिए आपको सेट पे ही रहना है और यहाँ पर आपको डायल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली हम डायल सेटिंग पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एरो पर क्लिक करना है। एरो पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको नेक्स्ट पेज पर ले जाया जाएगा। एरो पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको काफ़ी सारा डायलर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका नेट ऑन होना चाहिए तभी ये जो है आपका काम करेगा, क्योंकि ये नेट से चलती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो नेट है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर स्लो है। मेरा डायलर यहाँ पर अभी लोडिंग हो रहा है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी सारा यहाँ पर डायलर का ऑप्शन आ चुका है। डायलर के बगल में यहाँ पर आप एरो का निशान देख पा रहे होंगे, यानी कि अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो और भी ज़्यादा यहाँ पर आपको डायलर देखने को मिलेगा। अपने फोटो को सेट करने के लिए सबसे नीचे में आपको आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कस्टम डायल का। तो सिंपली आपको इस एरो पर क्लिक करना है। तो एरो पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको और भी ज़्यादा कस्टम डायल का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं एरो पे क्लिक कर लेता हूँ और देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा डायलर खुल के आ चुका है।
अब हमें करना है अपने फ़ोटो को अपने वॉच के साथ कनेक्ट। तो इसके लिए हमें किसी भी डायल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं इस डायलर को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। डायलर को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ पर आपको सिलेक्ट इमेज का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। सिंपली हम सिलेक्ट इमेज पर क्लिक करेंगे। सिलेक्ट इमेज पर आप जैसे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको जो भी परमिशन आई परमिशन को दे देना है। यहाँ से चलिए हम परमिशन को दे देते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं मेरे गैलरी के अंदर जितना भी फोटो है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप जिस भी फोटो को अपने वॉच पे कनेक्ट करना चाहते हैं सिंपली उस फोटो को आपको सिलेक्ट करना है। फोटो पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आपको स्क्रॉलिंग का ऑप्शन आ जाएगा, यानी कि आपको फोटो को क्रॉप करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप फोटो को अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप क्रॉप कर सकते हैं। अगर आप करना नहीं चाहते बस इतना में रहने दें। उसके बाद यहाँ पर आपको राइट टिक का एक ऑप्शन मिलता है, हम सिंपली इसको यहाँ से राइट टिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप टाइम जो देख पा रहे होंगे वो मेरे चेहरे के ऊपर है, तो यहाँ से आप इसका टाइम का जो रूट है वो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग अपना टाइम को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं अब जो मेरा इमेज है वो परफेक्टली अपना जगह पर सेट हो चुका है। टाइमर का भी ऑप्शन जो है वो काफ़ी आसानी के साथ अपनी जगह पर सेट हो चुका है। अब हमें करना है अपने इंस्टॉल पर क्लिक। इंस्टॉल पर हम जैसे क्लिक करेंगे वॉच पे मेरा फोटो लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ से इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो लोडिंग है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब मेरे वॉच पे भी कुछ देर लोडिंग लेगा, उसके बाद मेरा जो फोटो है वो यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको जो ऑप्शन आता है ऑप्शन को आपको गोट इट कर देना है। और आप देख सकते हैं मेरा जो वॉच पे मेरा फोटो लगना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर परसेंटेज आपको हंड्रेड परसेंट होगा। हंड्रेड परसेंट होने के बाद यहाँ पर आपको ये फोटो देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर हम कुछ देर वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा वॉच पे मेरा जो फोटो है वो फाइनली सिलेक्ट हो चुका है। सबसे पहले आपका वॉच यहाँ पर एक बार पावर ऑन होगा, उसके बाद आपके वॉच पे आपका फोटो यहाँ पर शो होने लगेगा। यहाँ पर हम स्क्रॉल बटन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो फोटो है वो मेरी स्मार्ट वॉच पर लग चुका है और परफेक्टली कितना ही ज़्यादा खूबसूरत यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर आपको एच डी क्वालिटी का फोटो सिलेक्ट करना है ताकि आपका जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ब्राइट देखने को मिले। तो यहाँ पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरा जो फोटो है वो यहाँ पर काफ़ी आसानी के साथ काफ़ी परफेक्टली सेट हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी अगर अपनी स्मार्ट वॉच पर फोटो को सेट करना चाहते हैं, जो तरीका मैंने बताया सिंपली अगर उसी तरीके से आप करेंगे काफ़ी आसानी के साथ आप अपनी स्मार्ट वॉच पर अपना फोटो को सेट कर पाएंगे। आई होप आप सभी को समझ में आई होगी। दोस्तों अगर आपको आज का ये छोटा सा वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले किसी वीडियो पे।